1, 2, 3 सबको यार बहुत बहुत वेलकम है हमारे इस ब्रांड न्यू एक्स्क्लूजिव J-Man 2023 ट्रिक्स और चीट कोर्स में So, how this course will change your life? अगर आपको successful बनना है तो पहला स्टेप हमारे पास में होता है अपने बंद दिमाग को खोलना आप सब सक्सस इसलिब डिजर्फ करते हो क्योंकि आप सबका जो ब्रेन है, जो माइंड है वो खुला हुआ है वो भरोसाव और ट्रस्ट आप सबका जो यार स्कुएट के परती है उसके लिए यार एक बार ठैंकी तो इस कोर्स के बाद एक्जाम में भी और लाइफ में भी यू डिजर्फ सक्सस क्योंकि एक तो चीज नहीं है जो आपको को लूब नहीं सिखाता दूसरी बाद मेरे दिमाग से निकलती है साई ट्रिक्स जो किसी किताब में नहीं है तो तीसरी चीज सिखाना कैसे है यह मुझे पता है तो यहां पर मैंने आपके सामने ना 29th July 2022 के पेपर के क्वेस्टन उठा लिए शिफ्ट वन से ठीक है तीन क्वेस्टन मैंने आपर फिजिक्स का उठाया है और इस वीडो के अंदर मैंना मैं आपको वह भरोसा दिलाना चाहता हूं कि J-Min crack करना बहुत ज़्यादा difficult नहीं है आप बहुत easily J-Min को crack कर सकते हो ठीक है ना questions भी बहुत असान आते हैं और साथ में आप tricks and cheat codes भी लगा सकते हो जो मैं आपको सिखा रहा हूं जिससे कि आपके number बड़े आप J-Min को बहुत असानी से जो है क्रैक कर सकते हो ठीक है जैसे देखो यह first question है बहुत असान question है आपको पता है यह question मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूं ताकि आपको जब exam बहुत ज़्यादा pass आते है तो आपको ना डर सा लगता है कि मेरे को यह नहीं आता मेरे को वो नहीं आता आप देखो इतने असान-असान question भी जैमेन में आते है ठीक है तो आप कर सकते हो यह भरोसा रखो अब सवाल है कि इस question को हम लोग trick से कैसे कर सकते है eliminate कैसे कर सकते है options को तो यहाँ पर क्या है kinetic energy E है कब fakeने के time और उपर जाते के time यहाँ पर क्या होगा इस तरीके से motion होगा horizontal और फिर घूम के नीचे आ जाएगा पूरी velocity horizontal रहेगी रैट so topmost position पे body move तो कर रहा है ना move तो कर रहा है तो kinetic energy 0 तो हो नहीं सकती कुछ तो होगी लेकिन E तो हो नहीं सकती क्योंकि उपर गया है gravity के against kinetic energy थोड़ा speed slow होगा right कुछ ना कुछ होगा so initial अगर E है ठीक है ना initial अगर E है तो finally E नहीं होगा E से कुछ कम होगा 0 नहीं होगा 0 से जादा होगा क्योंकि movement में है समझे रहो तो इसको कहते है क्या option elimination क्या किया हमने option elimination किया आप option elimination करके बहुत सारे number बढ़ा सकते हो J min में ठीक है so इसमें और इसमें आपको क्या करना है तुक्का लगाना है B और C में सापको क्या करना है तुक्का लगाना है ठीक है दो option eliminate किया अब 50-50 chance है सही हुआ तो plus 4 minus हुआ तो minus 1 आप तुक्का लगा सकते हो बाकी यह question है बहुत असान आप solve भी कर सकते दे ठीक है मलब cos square theta आप करोगे न 60 degree है तो 1 by 4 e by 4 आ जाएगा राइट चलो next question देखो कैसे हम लोग न assumption method को use करते हैं assumption method को हम लोग कैसे use करते हैं आपको मैं यह आपर दिखाऊंगा jman crack करना बहुत असान है इस विडियो का title ही है easily crack jman 2030 अब देखो alpha हमको दिया है inclined plane inclination alpha ठीक है तो alpha को हम 0 बोल सकते हैं हमको देखो normal case में हमको पता है 2 pi root l by g होता है है ना time period ही हमको पता है 2 pi root l by g normal case में abnormal case में जहाँ पे inclined plane है alpha है तो बाकी में से answer होगा एक होता हम eliminate कर सकते हैं क्योंकि जो normal case होता है वहाँ 2 pi root l by g होता है यहाँ पे कुछ मसाला है ठीक है अब वो मसाले को यह अगर हम 0 मान ले alpha की value कुछ भी हो सकती है 30 degree, 20 degree, 50 degree अगर हम alpha को 0 ले ले तो हमारा answer जो है वो 2 pi root l by g के बराबर आना चाहिए yes और no तो alpha को 0 लेने से आप देखोगे cos 0 1 होता है यह 2 pi root l by g के बराबर आया लेकिन यह दोनों देखो infinity हो जाएगा समझे रोओ alpha 0 लेते ही sin 0 0 तो root l upon 0 infinity tan 0 root l upon 0 infinity यह दोनों option क्या हुआ eliminate क्योंकि आप मेरे को एक बाई बताओ alpha जो भी हो alpha को अगर मैं 0 मान रहा हूँ इसका मतलब मैं normal case मान रहा हूँ जहां पर inclined plane है यह नहीं normal सा plane है right flat surface तो क्या flat surface होते ही time period infinity हो जाएगा नहीं यार infinity कैसे हो जाएगा समझ रहो तो दो option हमारे इस तरीके से eliminate हुआ इसको कहते है जुगार तरीका c वाला तो वैसे ही नहीं होगा क्योंकि c वाला हमको पता है normal cases में होता है theta वीटा दियावा है angle है तो c होने के chances बहुत काम है तो कुल मिला के हम क्या करेंगे a option को तुक्का लगाएंगे और वो हमारा सही हो जाएगा इसको कहते है हमारा जुगार तरीके इसको कहते हमला option elimination हमने assume किया क्या assume किया हमने let किया let alpha equal to 0 यह हमने assume किया समझ रहो मज़ा आया trick देखके ऐसे tricks अगर आपको और देखने है न और जैसे मारला आपका score जैमेन में 80-100 के बीच में अटक रहा है आपको बढ़ाना है न अगर बढ़ा के आपको 160 प्लस लेके जाना है 170 प्लस लेके जाना है तो जैमेन 2023 इसका exclusive tricks course में जल्दी से enroll कर लो काफी सारे students enroll कर रहे हैं अगर आपको भी अपना number बढ़ाना है description में आपको link मिलेगा जाके सारी details check out करो payment process को complete करो और उसके बाद में आपको digitally सारी चीज़े कुछ घंटे के अंदर-अंदर send कर दी जाएंगी काफी फाइदे मन कोर्स है बच्चे यूज ले रहे हैं जो का feedback काफी अच्छा है आप भी उससे use ले सकते हो पुरा mindset development आपका होगा logic based calculations आपको बताए जाएंगे कैसे आप ये चीज़ कर सकते हो come time में ठीक है latest papers के अंदर में tricks 2022 के सारे के सारे papers को निचोड करके बहुत सारे questions में आप लोगो दिखाया जाएगा on spot tricks कैसे लगाते exam temperament में जब आप बैठे रहोगे वहां tricks कैसे लगाऊगे कैसे बढ़ाऊगे बहुत mind blowing course है आप इसमें enroll कर सकते हो ये वाला question देखो इसमें बच्चों को दिक्कत या आती है circuit solving नहीं कर पाते हैं वो ऐसे circuit को redraw कैसे करना है ये मैं आपको सिखा देता हूँ जैसे मानलो यहाँ पे मैं A बोल देता हूँ यहाँ पे मैं B बोल देता हूँ ठीक है अगर ये A है तो ये भी A होगा क्योंकि बीच में कोई भी resistance नहीं है सिर्फ wire है ये A है तो ये भी A होगा क्योंकि यहाँ पे उपर जाके wire है समझ गए अगर ये B है तो ये B होगा क्योंकि ये पूरा portion में सिर्फ wire है ये B है तो ये वाला भी B होगा क्योंकि ये wire है तो basically करना ये होता है आपको numbering करना होता है basically तो हमने A number किया यहाँ पर भी A किया यहाँ पर भी एक ही है, क्यों? क्योंकि wire से connected है बीच में कोई भी आपती नहीं है, कोई resistance, कोई capacitor कुछ नहीं है, यहाँ पर B था यह B हुआ, फिर यह भी B हो गया क्यों? क्योंकि यह बीच में wire से connected है कोई भी resistance, कुछ भी नहीं है यह numbering जब आप कर लेते हो ना तो फिर काम बहुत असान हो जाता है, आप circuit को redraw कर लो, A ले लो B ले लो, ठीक है? A ले लो, B ले लो अब काम आपका बहुत असान हो गया यह तो आपका battery है ही सही 6V का बाकि देखो AB के बीच में क्या है? पहला resistance पहला resistance AB के बीच में 9 Ohm का, फिर यह भी देखो AB के बीच में है, दूसरा resistance 9 Ohm का यह भी देखो AB के बीच में है, तीसरा resistance 9 Ohm का तो तीन resistance आगए आपके parallel के अंदर में तो इसका equivalent क्या हो जाएगा R by 3, मतलब 3 तो equivalent क्या बन जाएगा आपका 3 Ohm और यह हो जाएगा आपका 6 Volt है ना, तो current कितना हो जाएगा I equal to V by R मतलब की 6 upon 3, मतलब की 2 2 Ampere clear है तो बहुत ज़दा tough नहीं हो था J-Man के questions को solve करना बहुत असान था, बस circuit को readraw करना था बच्चों को समझ नहीं आता circuit कैसे readraw करें numbering कर लो यार ठीक है जहाँ जहाँ कोई resistance या कुछ आ रहा है number change कर दो, जहाँ कुछ नहीं आ रहा खाली wire जा रहा है, वह numbering सेम रहेगा यह numbering किया AB के बीच में एक resistance, BA के बीच में एक resistance AB के बीच में एक resistance, technically तीनो resistance AB के बीच में parallel में दिग गया 3 आ गया, बस और हमारे पास में 6 वोल्ट है ही सही, I equal to V by R, 6 by R 6 by 3, 2, answer is 2 राइट, तो यह trick मैंने आपको कलपरसो के वीडियो में भी बताया था, वहाँ पे capacitor लेके मैंने बताया था, अब मैं resistance लेके आपको बता दिया हूँ, 2022 22 के जुलाई का question है, shift 1 का यह तो दिखाया ही सही, साथ मैं यह दोनों भी दिखाया, यह तो बहुत शांदार था यहाँ पे बहुत शांदार तरीके सामने यहाँ पर जो है, options को eliminate किया, assumption method यूज़ करके ठीक है ना, यह सारे tricks अगर आपको और सिखने है, mindset develop करना है, ठीक है, मज़ा आ रहा है अगर, next level ले करके जाना है, जैई मेन के पहले attempt में ही अगर आपको अच्छा करना है, तो आपको exclusive tricks course में enroll करना पड़ेगा, 40-50 number का difference हो सकता है, अगर आप enroll करो और ना करो उसके बीच में, अगर आप से possible हो, अगर आप afford कर सकते हो, तो आप definitely इसके अंदर में enroll करो, कुछ बच्चे होते हैं, जो खेते सर, हम afford नहीं कर सकते हैं, अगर आप afford नहीं कर सकते हो, तो आपको YouTube के बहुत सारे episodes देखने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि YouTube के episodes में, दो-तीन questions रहता है, तो आपको वो जुगाडू mindset develop, अगर आपको करना है, तो आपको बहुत सारे episodes देखने पड़ेंगे, तो आप कर सकते हो, ठीक है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं कर पाओगे, लेकिन अगर course में enroll कर लोगे, तो बहुत ज़्यादा आपका चार चांद लग जाएगा, tricks and shit courts आप next level पूरा सीख जाओगे, ठीक है, बहुत premium course है, और बहुत अच्छे तरीके से सारी चीज़े जो उसमें सिखाई गई है, links description में दिये वे, जागर के आप लोग enroll कर सकते हूँ, ठीक है ना, बाकी तो बस यही बात है, तो यार, I hope आपको आपको ये tricks and shit courts की वीडियो पसंद आए होगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो लाइक करना मत बूलना, और share करना मत बूलना, अपने बाकी सारे friends के साथ में, ताकि वो भी इस platform का मज़ा उठास के बाकी, तो बस बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ जुड़ों जुड़ने के लिए, बने रही है यार,